Hello everyone, welcome to medical polymath. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं sickle cell disease या sickle cell anemia के बारे में। Sickle cell anemia एक सीरियस कंडीशन है जिसमें हमारी बॉडी सिकल शेप की आरबीसीज बनाती है। Okay, so it is a serious disease in which our body makes sickle shaped RBCs. Okay, तो जो नॉर्मल आरबीसी का शेप है वो बायकॉनकेव होता है, लेकिन sickle cell anemia में वो शेप बायकॉनकेव ना होकर सिकल शेप का हो जाता है। ओके, तो ये डायग्राम से मैंने आप लोग को शो किया है, सिकल ऐसा शेप का रहता है जिसके कारण जब ये इस टाइप की आरबीसीज ब्लड कैपिलरीज या ब्लड वेसल्स में जाती है तो वहाँ पे वो ऑब्स्ट्रक्शन करवा देती है। ओके, तो ये ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से पेन और दूसरे साइंस एंड Symptoms आते हैं जो कि हम आगे देखने वाले हैं।
सो सिकल सेल्स ने क्या किया, ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया ब्लड फ्लो को, क्योंकि अगर नॉर्मल बायकॉनकेव शेप की आरबीसीज रहती तो वो स्क्वीज़ हो जाती है। ओके, ऐसी स्क्वीज़ होकर वो ब्लड वेसल्स में निकल जाती, लेकिन वो सिकल शेप की है तो वो क्या हो जाएगी, वहाँ पर इकट्ठा हो जाएगी, जिसके कारण पेन, सीरियस इन्फेक्शंस और ऑर्गन डैमेज भी हो सकता है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि यह एक ऑटोसोमल रेसेसिव डिसऑर्डर है। ओके, तो मैंने यहाँ पर एक मेल बनाया है और एक female. One pair of chromosome मैंने ड्रॉ किया है दोनों में, और दोनों के एक क्रोमोसोम में मैंने sickle cell disease के जो जीन में म्यूटेशन होता है वो मैंने ब्लू कलर से शो किया है। ओके, सो let's see कितने percent offsprings sickle cell disease के लिए अफेक्टेड हो गए। ओके, सो अब इन दोनों की हम क्रॉस मैचिंग करेंगे और देखते हैं। सो फर्स्ट वन इज़, जब दोनों क्रोमोसोम के अफेक्टेड जीन मिलते हैं तो 25% के जो ऑफस्प्रिंग्स हैं उन्हें sickle cell disease होगी। सो, इन दोनों में मैंने ब्लू कलर से मार्क कर दिया है। 25% is affected individual जिन्हें sickle cell disease होगी, क्योंकि ये एक ऑटोसोमल रेसेसिव डिसऑर्डर है। ओके, इनमें से 50% ऐसे रहेंगे जो कि कैरियर स्टेज में रहेंगे। ओके, एक क्रोमोसोम इनका अफेक्टेड रहेगा और एक नॉर्मल रहेगा। ओके, तो ये दो सेट पेयर्स जो रहेंगे वो कैरियर स्टेज कहलाएंगी। तो 50% इसमें हमें कैरियर स्टेज मिलती है और 25% पूरे अफेक्टेड मिलते हैं, और एक 25% ऐसा होता है जो पूरा नॉर्मल रहता है, नॉर्मल इंडिविजुअल, ठीक है, जिसे ना ट्रेट मिलती है और ना sickle cell disease मिलती है।
नेक्स्ट हम देखेंगे कि सिकल सेल्स और आरबीसीज में क्या डिफरेंस है। ओके, सो सबसे पहले हम देखेंगे कि आरबीसीज का लाइफ स्पैन कितना होता है और सिकल सेल्स का कितना होता है। तो हेल्दी आरबीसीज का लाइफ स्पैन रहता है 120 डेज़। उसके बजाय अगर हम बात करें जो इस डिजीज़ में हो रही है सिकल सेल्स, उसका सिर्फ और सिर्फ 30 से 40 डेज़ रहता है। Okay, next is haemoglobin content. Normal हमें पता है आरबीसीज कैरी करती है हीमोग्लोबिन को, जो कि ऑक्सीजन को कैरी करता है और ऑक्सीजन हमारे बॉडी टिश्यूज़ को मिलता है। इसमें क्या रहता है, आरबीसीज में नॉर्मल रहता है, लेकिन सिकल सेल्स में HB has low O two carrying capacity, ठीक है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा डैमेजिंग है और टिश्यूज़ को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलता है और हाइपोपरफ्यूजन sickle cell anemia के अफेक्टेड लोगों को देखने को मिलता है। Okay, first is life span, second हमने बात करी एचबी की, थर्ड हम बात करेंगे कि कितना होता है एचबी। इसमें 12 से 14 ग्राम पर डीएल ऑफ एचबी मिलता है और यहाँ पे सिर्फ 6 से 9 ग्राम पर डीएल। ओके, तो ये नॉर्मल लिमिट से बहुत ही ज़्यादा कम है।
Spleen is the graveyard for RBCs. तो सिकल सेल्स जब जाती है तो बहुत ही ज़्यादा ईजिली रप्चर हो जाती है स्प्लीन में जाके। अब हम बात करेंगे क्या पैथोलॉजिकल डिफेक्ट आता है कि sickle cell disease होती है। तो जो नॉर्मल एचबी रहता है वो एचबी ए रहता है, जिसे कि हम एडल्ट हीमोग्लोबिन बोलते हैं। जो सिकल सेल में रहता है उसे हम एच बी एस कहते हैं, S for sickle cell. So H B S is sickle cell haemoglobin. इसमें क्या होता है, म्यूटेशन हो जाता है इलेवेंथ क्रोमोसोम में। अगर हम बात करें सेल के लेवल पर तो ये डीएनए है, डीएनए के ऊपर क्या रहती है, जीन की कोडिंग रहती है, अमाइनो एसिड्स की चेन है। तो इसमें जो जीन अफेक्टेड होता है या म्यूटेट होता है वो रहता है बीटा ग्लोबिन जीन, ठीक है। नॉर्मल हीमोग्लोबिन जो एडल्ट हीमोग्लोबिन है वो कौन सा है, एच बी ए। इसकी चार चेन्स होती है, टू अल्फा और two beta.
Sickle cell disease में जो चेन अफेक्टेड रहती है वो रहती है beta chain. Okay, so there is mutation in beta globin chain. Okay, तो बीटा ग्लोबिन चेन में म्यूटेशन होने के कारण बीटा चेन अफेक्टेड होती है। तो इसमें मेन क्या होता है, जो अमाइनो एसिड्स की चेन है उसमें ग्लूटामेट, ग्लूटामिक एसिड के जगह दूसरा अमाइनो एसिड लग जाता है जिसका नाम क्या होता है, वेलाइन, जिसके कारण जो चेन है वो प्रॉपरली नहीं बन पाती और एचबी का स्ट्रक्चर भी चेंज हो जाता है। तो पूरी जो आरबीसी हमारी बायकॉनकेव शेप की रहनी चाहिए वो कैसी हो जाती है, सिकल शेप की हो जाती है। ठीक है, हमने दो बात करी हीमोग्लोबिन की, एक एच बी ए और एक एच बी एस। तीसरा रहता है एच बी एफ जिसे हम कहते हैं फीटल हीमोग्लोबिन। इसमें कौन सी चेन्स रहती हैं, टू अल्फा और टू गामा चेन। ओके, तो जो एच बी एफ रहता है ये रेजिस्टेंस शो करता है sickle cell disease के लिए।
ठीक है, एडल्ट में कौन सी थी? टू अल्फ़ा टू बीटा, लेकिन एच बी एफ में रहती है two alpha and two gamma chain. Okay, तो पैथोजेनेसिस हमने देखा कि 11 क्रोमोसोम अफेक्टेड था, बीटा ग्लोबिन जीन में डिफेक्ट था। तो नॉर्मल क्या होता है? टू अल्फ़ा टू बीटा, तो बीटा चेन में valine in place of glutamate, glutamic acid जहाँ होना चाहिए उसकी प्लेस पे कौन सा अमाइनो एसिड आता है? वेलाइन, जिसके कारण एनीमिया के फीचर्स आते हैं जैसे कि हेयर लॉस। अब हम देखते हैं clinical features of sickle cell disease. तो सबसे पहले हमें मिलेगा हाइपोक्सिया।
हाइपोक्सिया इसलिए क्योंकि जो सिकल सेल्स है उसकी हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी लो है। सेकेंड इज एसिडोसिस, क्योंकि अगर ऑक्सीजन कम होता है तो एसिडोसिस होती है, सी ओ टू बढ़ता है तो एसिडोसिस होती है, इसमें ऑक्सीजन कम हो रहा है। Third is dehydration.
Fourth is infection. ये इसलिए क्योंकि sickle cell disease में स्प्लीन डैमेज हो रहा है और स्प्लीन में सबसे स्मॉलेस्ट कैपिलरीज पाई जाती है, तो जब ये लंबी सिकल शेप्ड आरबीसीज वहाँ जाती है तो ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करती है और स्प्लीन भी डैमेज होता है और रप्चर होता है। Fifth is sickle cell crisis. ठीक है, तो ऐसी डिफ़िकल्ट सिचुएशंस बनती हैं, प्रॉब्लम्स आती है सिकल सेल्स के कारण, बहुत सारी होती है। सबसे पहले रहती है क्राइसिस में वैसो ऑक्लूसिव क्राइसिस। ओके, तो सिकल सेल्स के कारण कौन सी क्राइसिस होती है? वैसो ऑक्लूसिव। वैसो मतलब वेसल्स और उसमें ऑक्लूजन होना, क्योंकि सिकल सेल्स है तो ब्लड फ्लो क्या हो जाता है वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, रुक जाता है। सो, सबसे मेन इसमें हमें मिलती है सिकल सेल क्राइसिस में वैसो ऑक्लूसिव क्राइसिस। ठीक है, Second is splenic sequestration.
So splenic sequestration crisis, इसमें क्या हो रहा है, मैंने आपको पहले भी बताया कि स्प्लीन में जो कैपिलरीज है वो स्मॉलेस्ट रहती है, तो जब सिकल सेल्स वहाँ जाती हैं तो वहाँ पर वो ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करती है, जिसके कारण जो स्प्लीन है वहाँ पे इश्मिक चेंजेस डेवलप होते हैं। टेन टू ट्वेंटी डेज ही लाइफ साइकिल रहती है सिकल सेल्स की, तो वो वहाँ जाकर इकट्ठा होती है, जमा होती है, ब्रेकडाउन होता है उनका, इश्मिक चेंजेस आते हैं स्प्लीन में, जिसके कारण स्प्लीन में इन्फेक्शन हो जाता है। ओके, तो इसी को ही हम कहते हैं splenic sequestration. Okay, another feature is autosplenectomy, जो कि हमें sickle cell disease में मिलती है और ये इसकी खासियत है। ओके,
आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन होने के कारण यहाँ पे हाइपोवॉलेमिया भी हो जाता है, क्योंकि स्प्लीन में इतना ज़्यादा आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन हो रहा है तो वॉल्यूम जो नॉर्मल वॉल्यूम रहना चाहिए वो कम हो जाता है, जिसके कारण शॉक में चले जाता है पेशेंट और उसकी एक से दो घंटों में डेथ भी हो सकती है। ये एक इमरजेंसी कंडीशन है।
दूसरी इसमें चीज़ हमें देखने को मिलती है ऑटोस्प्लीनेक्टोमी।
ऑटोस्प्लीनेक्टोमी इसलिए मिलती है, स्प्लीन अपने आप गायब इसलिए हो जाता है क्योंकि सिकल सेल्स वहाँ पर आती हैं और आरबीसीज बहुत ज़्यादा डैमेज होने लगती है, इसलिए हमारा बॉडी के प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म से ही वो धीरे धीरे स्प्लीन को छोटा करते जाती है। ओके, ऑटोस्प्लीनेक्टोमी जिसे हमने कहा है।
थर्ड is bone में पेन होना, जिसे हमने कहा है ऑस्टियोमाइलाइटिस। फोर्थ कंडीशन होती है प्रियाप्रिज्म की, जिसे हम कहते हैं कंटिन्यूस पिनाइल इरेक्शन। ये इसलिए होता है
जब सिकल सेल्स पेनिस में जाकर इकट्ठी हो जाती है तो सिकल सेल्स वहाँ ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करती है, जिसके कारण हमें कंटिन्यूस पिनाइल इरेक्शन देखने को मिलता है। सो प्रियाप्रिज्म और किडनी नेक्रोसिस भी एक सिम्टम है sickle cell disease का।
Fifth one is heart failure. ये इसलिए मिल रहा है क्योंकि बॉडी के टिश्यूज़ को ऑक्सीजन प्रॉपर मात्रा में नहीं मिल रहा है, ठीक है। हाइपोवॉलीमिया भी हो रहा था हमने देखा, तो जिसके कारण क्या हो रहा है, बॉडी के प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म के कारण कार्डियोमेगाली हो जाती है। हार्ट अपना एक्शन ज़्यादा अच्छा करने के लिए इलाज हो जाता है, तो कार्डियोमेगाली मिलती है, जिसके कारण धीरे धीरे हार्ट फेलियर के चांसेस भी हो सकते हैं। क्राइसिस में एक इंपॉर्टेंट आता है एक्यूट चेस्ट सिंड्रोम। इसमें बहुत ही ज़्यादा सीवियर चेस्ट में पेन मिलता है और ये बहुत मेन कॉज है डेथ का।
नेक्स्ट अगर हम बात करें इन्वेस्टिगेशंस की, तो सबसे पहले हम करवाते हैं एच बी काउंट। तो ये हमेशा हमें बहुत लो मिलता है, as low as six to eight gram per D L. Second is reticulocyte count, ये हमेशा बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज मिलता है क्योंकि हेल्दी आरबीसी का फंक्शन कम हो रहा है, इसलिए रेटिकुलोसाइट बढ़ जाती है। Okay, third is electrophoresis, definitive diagnosis. Okay, now हम देखेंगे इसका Treatment का पार्ट। ओके, क्या क्या मैनेजमेंट हम कर सकते हैं sickle cell disease के पेशेंट्स में।
सबसे पहले ये बात कि इसका कंप्लीट क्योर नहीं है, तो प्रोफाइलैक्सिस हम दे सकते हैं फोलिक एसिड की, ताकि मेंटेन रहे शेप आरबीसीज का, थोड़ी सी हेल्प मिल जाए। या पेनिसिलिन, क्योंकि स्प्लीन रप्चर हो रहा है तो इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, सो हम एंटीबायोटिक्स देंगे like penicillin, protection against infections. Okay, second is vaso occlusive crisis. Vaso occlusive crisis हो रहा है तो रिहाइड्रेशन करने का बोलेंगे, आईवी फ्लूइड्स देंगे, ओआरएस देंगे, क्योंकि जब डिहाइड्रेशन की कंडीशन होती है तो सिकल सेल ट्रेट के जो Symptoms आते हैं वो और भी ज़्यादा सीवियर फॉर्म में आते हैं। अगर पेन इसमें इशीमिया के कारण डेवलप होता है जो कि बहुत ज़्यादा सीवियर रहता है, तो
तो हमें एनाल्जेसिक्स देने पड़ते हैं जैसे कि ओपियोइड्स भी, और एंटीबायोटिक्स तो दे ही रहे थे। ओके, sickle cell disease में हमने देखा कि बाइकॉनकेव शेप की आरबीसीज का प्रोडक्शन नहीं हो रहा था, जिसके कारण आरबीसी की एक्टिविटीज़ हैम्पर हो गई थी। हमें पता है आरबीसीज कहाँ से निकलती है, बोन मैरो से निकलती है। तो बॉडी के कंपेंसेटरी मैकेनिज्म के कारण बॉडी क्या करती है, जितनी भी फ्लैट बोन्स है वहाँ पे प्रोडक्शन इंक्रीज़ कर देती है आरबीसीज का। अपने को पता है कि फ्लैट बोन्स में ही क्या पाया जाता है,
बोन मैरो पाया जाता है। ओके, तो जिसके कारण हमें एक टिपिकल स्कल का अपीयरेंस मिलता है रेडियोलॉजी में, जिसे हम कहते हैं क्रू हेयर कट अपीयरेंस और
हेयर ऑन एंड अपीयरेंस। तो इसमें एक जैसे मैंने स्कल ड्रॉ किया तो स्कल के ऊपर जो ये फ्लैट बोन है वहाँ पे
ऐसे हेयर जैसे स्ट्रक्चर बोनी ग्रोथ जैसा हमें नज़र आता है रेडियोलॉजी में, तो उसे हम कहते हैं hair on end appearance. Okay, और वर्टिब्रास है, वर्टिब्रास में भी आरबीसी का प्रोडक्शन होने लग जाता है बोन मैरो से, तो उससे टिपिकल अपीयरेंस हमें रेडियोलॉजी में अपीयर होता है, जिसे हम कहते हैं fish mouth vertebras. Okay,
main problem इसमें थी इलेवेंथ क्रोमोसोम में, ओके, और बीटा चेन में। बीटा चेन कौन से नंबर की? सिक्स नंबर की। ओके, तो ये कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? बीटा सिक्स चेन, तो बीटा सिक्स जहाँ पे ग्लूटामिक एसिड की जगह क्या लग गया था? वैलाइन लग गया था, तो बीटा सिक्स जी एल ए फिर वी ए एल, ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलाइन। ओके, तो sickle cell disease हो गई थी। सिकल सेल ट्रेट में हेट्रोजाइगस कंडीशन होती है क्योंकि एक क्रोमोसोम अफेक्टेड रहता है, एक नहीं रहता है, तो it is sickle cell trait. वही अगर हम बात करें sickle cell disease में तो ये होमोजाइगस कंडीशन रहती है क्योंकि इसमें दोनों ही क्रोमोसोम अफेक्टेड रहते हैं sickle cell anemia के लिए। ओके, सिकल सेल जो बीटा ग्लोबिन जीन का म्यूटेशन हुआ है वो दोनों में ही हमें देखने को मिले थे। और सिकल सेल ट्रेट जो है वो स्पेसिफिक सर्कमस्टेंसेस में ही प्रॉब्लम दिखाता है, ठीक है, अपनी डिजीज़ की मैनिफेस्टेशन शो करता है। तो वो क्या-क्या सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं, जैसे कि सबसे पहले एसिडोसिस। एसिडोसिस मतलब ऑक्सीजन टेंशन ब्लड में कम होना या सी ओ टू बढ़ना, दोनों ही कंडीशन में जो सिकलिंग है वो ज़्यादा बढ़ जाती है और साइंस एंड सिम्टम शो करती है, मतलब ऑक्सीजन का कम होना। सेकेंड इज़ डिहाइड्रेशन, ठीक है, डिहाइड्रेशन के केसेस में विस्कोसिटी इंक्रीज हो जाती है जिसके कारण सिकलिंग बढ़ जाती है और मैनिफेस्टेशन शो करती है।
So this is all about sickle cell disease. Hope you understood the topic. If you like the video, don't forget to like, subscribe to my channel. I'm Prachi and thank you so much for watching.